कोरुना कब कैसे और कहां से आया इसकी खोज पूरी दुनिया कर रही है पर अभी तक इसका जवाब किसी को भी नहीं मिल पाया है लेकिन फिर भी सब यहीं बोलते हैं कि कोरुना चीन की ही देन है इसी बात का पता लगानी के लिए इसी साल जन्वरी में डबलू एचो चीन की वहान चहर तक पहुँच चुका है लेकिन कोई ठोज सबूत हाथ नहीं लगे हां रिपोर्ट में ये जरूर कहा गया कि ये पता नहीं चल पाया है कि चीन में लोग इस वाइरस से कैसे संक्रमित हुए ऐसा लगता है कि ये वाइरस जानवरों से इंसानों में आया लेकिन ड 12 जुलाई को डबलू एचो ने चीन से दुबारा स्टडी करने की बात कहीं डबलू एचो ने चीन से वहान की वेरोलोजी लाब और चीन के मार्केट में फिर से जाने का प्रपोजल रखा लेकिन इस बार चीन ने साफ साफ इंकार कर दिया क्यूं बताते हैं इनसे मिलिये यह है चीन के नैशनल हेल्थ कमीशन के वाइस मिनिस्टर जैंग येक सिंग यही वो शक्स हैं जिनोंने डबलू एचो के प्लान पर पानी फेर दिया इनका कहना है कि डबलू एचो को पहले ही सभी तरह का डेटा दे दिया गया है हम उमीद करते हैं कि डबलू एचो चीनी के विचारों और सुझावों को गंभीरता से रव्यू करेगा इसके साथ ही कोरोना वाइरस की उत्पत्ती की ट्रेसिंग को विज्ञानिक वामले के रूप में देखेगा ना की राजने ते अब जब चीन ने डबलू एचो को इंकार कर ही दिया है तो क्या कभी इस बात का पता नहीं चल पाएगा कि आखिर कोरोना वाइरस आया कहां से तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है लेकिन वो कौन है जो अभी भी ये पता कर सकता है अमेरिका सभी के लिए उमीद की एक करण के समान है क्योंकि अमेरिका के राश्पती जो बाइडन ने 26 माई को अमेरिकी जाच हो सकती हैं वो बताते हैं चीन पर दबाव बढ़ेगा अमेरिका और चीन के रिष्टे बिगड़ सकते हैं चीन की आर्थिक गतिविद्यों पर भी असर पड़ेगा दुनिया भर के ट्रेट पर इसका असर पड़ेगा चीन के प्रती दुनिया का नजर्या बदल जाएगा सि एक High Security Research Lab है यहाँ पर उन बैक्टिरियाज वाइरस की स्टडी के जाती है जो निसानों को किसी नई बीमारी से संक्रमित कर सकते हैं यह एक ऐसी लैब है जहाँ पर काम करने वाले विज्ञानिकों को कड़ी सिक्योरिटी में रखा जाता है ताकि गलती से भी वाइरस लीक ना हो जाए तमाम सिक्योरिटी के बावजूद इसके खत्रे पूरी तरह से खत्म नहीं होते हैं अगर आपको SARS-CoV-1 वाइरस का नाम याद हो तो ये वाइरस चीन से ही दुनिया भर में फैला था और इसकी सबूत भी मिल चुके हैं कर दो कर दो